नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh में एक मुद्दा ओबीसी आरक्षण को लेकर एक लंबे समय से ये मुद्दा पूरे प्रदेश में हावी है और छात्रों की बड़ी मांग है कि ओबीसी आरक्षण को लेकर सरकार जिस तरह से मजबूती से अपना पक्ष रखना चाहिए था वो उस तरह से पक्ष नहीं रख रही है। छात्रों का कहना है कि जब पंचायत चुनावों की बात थी तो सरकार ने अपना पक्ष बहुत मजबूती के साथ रखा, लेकिन अब जब छात्रों के हित की बात है तो सरकार अपना पक्ष उतनी मजबूती के साथ नहीं रख पा रही है। एक लंबे समय से इसकी चर्चा है, ओबीसी आरक्षण को लेकर एक नई तारीख हर बार दे दी जाती है। अभी पाँच तारीख को इसकी एक नई तारीख मिल गई, तेरह सितंबर को। तेरह सितंबर को अब नई सुनवाई होनी है। अब छात्रों का इंतज़ार जो है, जो ढाढ़स है, वो अब टूटने लगा है, क्योंकि एक तीन साल से ज़्यादा का समय हो गया, हर भर्ती, हर परीक्षा कहीं ना कहीं ओबीसी आरक्षण के कारण अच्छे ढंग से नहीं हो पाती और कहीं ना कहीं कोर्ट के का में चली जाती है। हमारे साथ अधिवक्ताओं की एक टीम है, हम उनसे बात करेंगे जो ओबीसी आरक्षण को लेकर तमाम हाई कोर्ट में, क्योंकि हम इस समय Madhya Pradesh हाई कोर्ट में मौजूद हैं और हाई कोर्ट में ये अपना पक्ष ओबीसी आरक्षण को लेकर कहीं ना कहीं रखते हैं। हमारे साथ, क्या नाम है आपका, मैं जानना चाहूँगा।
शुभम कुमार मिश्रा।
मैं ये जानना चाहूँगा क्योंकि एक लंबे समय से यहाँ पे छात्र परेशान हैं कि ओबीसी आरक्षण को लेकर सरकार अपना रुख स्पष्ट नहीं कर रही और जो मजबूती से पक्ष रखना चाहिए वो नहीं रख पा रही। तो सबसे बड़ा सवाल जो तैयार होता है कि इसमें अभी कितना वक्त लग जाएगा?
देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि इस केस में डे टू डे हियरिंग हो रही है, जो कि लगातार आप देख ही रहे होंगे। अब इसकी नेक्स्ट डेट जो है वो टेंटेटिव डेट है एक्चुअली तेरह तारीख की, और इसमें जो पिटिशनर एडवोकेट्स हैं उनके सभी के आर्ग्यूमेंट कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसमें जो रिस्पोंडेंट एडवोकेट्स हैं उनके आर्ग्यूमेंट होने वाले हैं, और अगर रिस्पोंडेंट आर्ग्यूमेंट एडवोकेट्स के आर्ग्यूमेंट हो जाते हैं उसके बाद लास्ट में कंक्लूडिंग आर्ग्यूमेंट बस थोड़ा सा बचता है, जो कि पिटिशनर एडवोकेट्स अगर चाहें तो एज अ रिजॉइंडर आर्ग्यूमेंट अपन कह सकते हैं उसे, तो वो सबमिट कर देंगे। इसके बाद वो फैसला हो जाएगा। तो मेरे को अनुमानित ऐसा है कि हो सकता है कि इस मंथ के अंत के पहले पहले इसका निराकरण हो जाए।
छात्र बड़ा परेशान है क्योंकि एक बहुत लंबा समय हुआ, तीन साल से अधिक का समय हो गया है। छात्र परेशान हैं कि कहीं ना कहीं हर परीक्षा, हर भर्ती ओबीसी आरक्षण के कारण अटक जाती है। तो क्या छात्रों को आने वाले समय में एक अच्छी सूचना मिल सकती है?
बिल्कुल मिल सकती है। देखिए, न्यायालय में जो कोर्ट्स का व्यू होता है वो सभी को हित को संरक्षित करने की ही बात करता है, तो इसमें कुछ न सभी के हित के लिए ही कोई ना कोई निर्णय दिया जाएगा। इसलिए उनको अपनी तैयारी कंटिन्यू बना के रखना चाहिए और पूरे यकीन के साथ करना चाहिए। ये फैसला होने के बाद अब इसका प्रभाव क्या होगा ये तो ऑनरेबल कोर्ट ही बता पाएगा। ठीक जी, धन्यवाद।
तो सीधे तौर पर अधिवक्ताओं का कहना है कि आने वाले अब सितंबर के अंतिम तक इसका फैसला हाई कोर्ट सीधे तौर पे कुछ ना कुछ देगा, क्योंकि लम, लंबा इंतजार, क्योंकि छात्रों के साथ साथ पूरे प्रदेश में ओबीसी आरक्षण को लेकर तमाम तरह की जो बातें सामने आई थी, 2019 पीएससी को लेकर हो, छात्र इंदौर में प्रदर्शन किया, उनका यही मांग थी कि 2019 में जिस तरह के तैयारियां कर रहे थे छात्र, 2019 मेंस के एग्ज़ाम के रिजल्ट आने के बाद भी एक बार उसको लटका दिया गया ओबीसी आरक्षण के कारण। तमाम भर्तियां, यह कहें कि तीन साल में जितनी भी भर्तियां आई हैं वो पूरी तरह से ओबीसी आरक्षण के कारण पूरी नहीं हो पाई हैं। और एक लंबा वक्त हो जाता है एक उन छात्रों के लिए जो अपने घर से दूर रहकर तैयारी करते हैं, उनको इंतज़ार इसी बात का है कि कब इस मामले की फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, जजमेंट आ जाएगा, जब वो अपनी तैयारी को पूर्ण करके कोई रिजल्ट तक पहुंच पाएंगे। इन सभी सवालों के साथ आज हम हाई कोर्ट जबलपुर में मौजूद हैं। तमाम तरह के सब लोगों से मिलने के बाद यही स्थिति स्पष्ट हुई कि आने वाले समय में जल्द ही हाई कोर्ट इसमें कोई ना कोई फैसला ले सकता है। हमारे साथ कैमरामैन अनुराग के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।